Hello everyone, welcome to my channel. आज की रेसिपी है mix vegetable और अंडे से बनने वाली ये सब्ज़ी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये इतना टेस्टी बनता है कि आप दो की जगह पे चार रोटियां खा जाएंगे। और आपके घर पे जो बची हुई सब्जियां हैं उससे आप बहुत टेस्टी रेसिपी बनाकर रेडी कर सकते हैं। चलिए आज की रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कढ़ाई को अच्छी तरह से गर्म करें और उसमें तेल डाल दें। तेल को अच्छी तरह से गर्म हो जाने दें। अब इसमें अंडा डालें। मैंने यहाँ पे दो अंडा लिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे अंडे का अमाउंट बढ़ा सकती हैं। अब हल्का सा इसमें नमक डाल दें और इसे मीडियम फ्लेम में हमें इसका भुर्जी बनाकर रेडी कर लेना है। इसे लगातार मिलाते हुए मीडियम फ्लेम में दो मिनट के लिए पकने दें। ये दो मिनट में ही बनकर रेडी हो जाता है। और इसे थोड़े बड़े साइज़ में ही रखें, इसे बहुत ज़्यादा छोटा ना करिए। बनकर रेडी है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब सेम कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालें और तेल को अच्छी तरह से गर्म होने दें। तेल गर्म हो चुका है। अब इसमें हरी मिर्च डालें। हरी मिर्च का अमाउंट आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें हम छोटे-छोटे साइज़ में कटा हुआ आलू डालेंगे। ध्यान रखें आलू का साइज़ छोटे-छोटे रखें क्योंकि इसे पकने में टाइम लगता है। और मैंने यहाँ पे थोड़े से गाजर और थोड़े से बीन्स लिए हैं। और प्याज को इस तरह से क्यूब में कट करके डालें। और मैंने यहाँ पे थोड़े से रेड, येलो और ग्रीन बेल पेपर लिया है। आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं। आप इसकी जगह पे फूलगोभी डाल सकते हैं। हाई फ्लेम में लगातार मिलाते हुए पाँच मिनट तक फ्राई कर ले। आप देख सकते हो हाई फ्लेम में पाँच मिनट फ्राई करने के बाद इसका कलर चेंज हो चुका है। अब इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। मैंने यहाँ पे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है और एक बड़े साइज़ के टमाटर डाल दे, साथ में नमक डाल दे और आधी चम्मच हल्दी। हल्दी का अमाउंट अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा करें। रेड चिल्ली एक चम्मच पाउडर और धनिया पाउडर एक चम्मच। और यहाँ पे हम चिकन मसाला यूज करेंगे एक चम्मच और यहाँ पे वन फोर्थ चम्मच गरम मसाला यूज करेंगे। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल दें ताकि मसाला हमारा अच्छी तरह से मिल जाए। अब मसाले को अच्छी तरह से मिला लें। जब आप इसमें मसाला डाल रहे हो तो इसका फ्लेम लो कर दे ताकि आपका सब्जी नीचे से जले नहीं। अब इसे अच्छी तरह से कवर कर दे और इसे लो फ्लेम में दस मिनट तक पकने दे। बट ध्यान रखें, चाहे तो आप इसे बीच में एक बार ज़रूर मिला लें। इसे हम मिला लेते हैं, दस मिनट हो चुका है। अब इसका फ्लेम मीडियम कर दे और इसे कवर कर दे। कवर करके मीडियम फ्लेम में इसे पाँच मिनट तक पकने दें। पाँच मिनट कंप्लीट हो चुका है। आप देख सकते हो सब्जी से तेल अलग होने लग गया, मतलब मसाला हमारा अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। इसे अच्छी तरह से मिला लें। अब इसे बिना कवर किए हुए मीडियम फ्लेम में दो मिनट के लिए फ्राई कर ले ताकि जो भी एक्स्ट्रा पानी हो इसमें सूख जाए। अब देख सकते हो सब्जी हमारा अच्छी तरह से पक चुका है। अब इसमें हम फ्राई किया हुआ अंडा डालेंगे जो हमने स्टार्टिंग में फ्राई करके रखा था। इसे अच्छी तरह से मिला लें।
ये अच्छी तरह से मिल चुका है। अब इसमें हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिलाकर मीडियम फ्लेम में दो से तीन मिनट के लिए पकने दें ताकि अंडे में मसाले अच्छी तरह से चले जाएं। दो मिनट कंप्लीट हो चुका है। अब इसका फ्लेम बंद कर दे। हमारा mix vegetable के साथ अंडे की भुर्जी बनकर रेडी है। आप इस तरह से एक बार ज़रूर ट्राई करिए। पराठा या रोटी के साथ इतना टेस्टी लगता है कि आप दो की जगह पे चार खा जाएंगे। आप इस रेसिपी की एक बार प्लीज़ ज़रूर ट्राई करें। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। मिलती हूँ एक और सिंपल टेस्टी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye, take care and thank you for watching.